Hello everyone, good morning all of you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा सभी को। तो कैसे आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Naukri Aspirant में। आज हम डिस्कस करेंगे 19 दिसंबर 2023 की डेली Current Affairs, जो आपके आने वाले एग्जाम जैसे कि एसएससी सीजीएल हुआ, सीएसएल का हुआ, यूपी पुलिस का हुआ या कोई रेलवे का हुआ, कोई भी एग्जाम हुआ, हर एग्जाम के लिए करंट अफेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके लिए। तो वीडियो में एंड तक बने रहना। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। यह था कल का क्वेश्चन जिसका आंसर आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन था कि किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को 2023 के अर्जुन पुरस्कार से नामित किया है? तो मोहम्मद शमी को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब देखते हैं 18 दिसंबर 2023 के रिवीजन क्वेश्चन। किस राज्य सरकार ने दिल्ली में आरंभ 15 दिवसीय हिम महोत्सव का आयोजन किया है? तो ये क्या था? हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने। किसके द्वारा स्वदेशी high speed flying wing UAV का सफल परीक्षण किया गया है? तो ये किया गया था डीआरडीओ के द्वारा। International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल के लिए चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो वो थी उमा शेखर। भारत की सबसे तेज और इलेक्ट्रिक नाव बाराकूड़ा कहाँ लॉन्च की गई है? तो ये लॉन्च की गई है केरल राज्य में। विश्व के सबसे ऊंचे फाइटर रियर एयरफील्ड का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो फायर एयरफील्ड का निर्माण किया जाएगा लद्दाख में। जम्मू कश्मीर में आनंद विवाह अधिनियम लागू किया गया। ये अधिनियम किसको वैधानिक मान्यता देता है? तो ये सिख विवाह को वैधानिक मान्यता देता है। किस आईआईटी ने पानी से आर्सेनिक और धातु आयन को हटाने के लिए अमृत तकनीक विकसित की है? तो ये विकसित की है आईआईटी मद्रास ने। किस देश ने दुनिया की सबसे गहरी और सबसे बड़ी भूमिगत प्रयोगशाला के संचालन के साथ भौतिकी के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है? तो ये की है चीन देश ने। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है 18 दिसंबर को मनाया जाता है। किस शहर ने सबसे बड़ी पठन गतिविधि के लिए एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो ये बनाया पुणे शहर ने। अब देखते हैं हमारी आज की Current Affairs. हमारा फर्स्ट क्वेश्चन इसका, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर दुनिया के सबसे बड़े ऑफिस कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया है? तो कहाँ पर किया है ये बताइए फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा बी, सूरत में क्या है इसका। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के सूरत में दुनिया के सबसे बड़े ऑफिस कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया है। और आपको बता दें ये ऑफिस, ये कॉम्प्लेक्स सड़सठ वर्ग फुट एरिया में फैला हुआ है और इस कॉम्प्लेक्स को सूरत में डायमंड बोर्स के नाम से जाना जाएगा।
सूरत में बनाया गया है और ये सड़सठ वर्ग एरिया में फैला हुआ है, जिसके कारण इसको डायमंड बोर्स के नाम से जाना जाएगा। और ये डायमंड बोर्स के नाम से क्यों जाना जाएगा? क्योंकि यहाँ पर इस कॉम्प्लेक्स में हीरे के आभूषणों का व्यवसाय किया जाएगा। दुनिया भर का सबसे बड़ा आधुनिक केंद्र होगा हीरो के और डायमंड का ये, जिसके कारण इसको डायमंड बोर्स के नाम से जाना जाएगा। और ये कहाँ पर खोला गया है? गुजरात के सूरत में। और इसका उद्घाटन किया है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। याद रखना इन सभी बातों को। आगे चलते हैं, अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। नितिन गडकरी ने किस शहर में दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क की आधारशिला रखी है? तो ये रखी है नागपुर शहर में। दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट और सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किस देश में किया गया है? तो ये किया गया संयुक्त अरब अमीरात में। किस शहर में दुनिया के सबसे बड़े स्टॉक मार्केट एजुकेशन कॉन्क्लेव की मेजबानी की गई है? नई दिल्ली शहर ने की है। किस राज्य में दुनिया की सबसे बड़ी दी लेन सुरंग सेला सुरंग का निर्माण कार्य पूरा हुआ है? तो ये हुआ है अरुणाचल प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसको विजनरी लीडर आइकन 2023 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो किसको सम्मानित किया गया इस पुरस्कार से? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए, श्री निवास नायक धारावत को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। Real vision homes private limited के अध्यक्ष कौन है? श्री निवास नायक धारावत। तो इनको नई दिल्ली में जो कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ इंडिया का है, जहाँ पर पांचवा शिखर सम्मेलन हुआ था, वहाँ पर इनको विजनरी लीडर आइकन 2023 पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। कहाँ पर किया गया था? नई दिल्ली में किया गया था। और कौन से शिखर सम्मेलन में? पांचवें राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन एस ए आर ए से विजनरी लीडर आइकन 2023 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है श्री निवास नायक धारावत को। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस भारतीय प्रोड्यूसर और फिल्म निर्माता को इक्यानवे एमी अवार्ड 2023 में बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड से नवाजा गया है? तो वह है एकता कपूर को। किस तमिल लेखक को अपने उपन्यास फायरबर्ड के लिए जेसीबी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो वह है पेरुमल मुरुगन को। महाराष्ट्र राज्य द्वारा प्रतिष्ठित किस पार्श्व गायक को लता मंगेशकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा? तो वह है सुरेश वाडकर को। किस प्रख्यात लेखक को प्रतिष्ठित केरल ज्योति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वह है टी पद्मनाभन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रुवेन अजार को भारत में किस देश के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो बताओ किस देश के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है रुवेन को?
आंसर है इसका सी, इजराइल देश का। रुवेन को भारत में इजराइल देश का नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। और आपको ये भी बता दें, जो रुवेन अजार है वो भारत के अलावा श्रीलंका और भूटान के अनिवासी राजदूत के रूप में भी काम करने वाले हैं। भारत के नए राजदूत के रूप में तो नियुक्त होंगे ही, और साथ में ये श्रीलंका और भूटान के अनिवासी राजदूत के रूप में भी काम करेंगे। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट ने किसे ग्लोबल डिलीवरी सेंटर लीडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो क्या है? अपर्णा गुप्ता को। किसे 30 नवंबर 2025 तक एसबीआई एमडी के रूप में नियुक्त किया है? विनय टोंस को। किसे नाबार्ड के उप प्रबंधक निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? अजय कुमार सूद को। सशस्त्र बल ट्रांसफ्यूजन केंद्र की कमान संभालने वाली पहली महिला कौन बनी? तो वो बनी है कर्नल सुनीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश ने किस देश को हराकर पहली बार अंडर 19 एशिया कप 2023 जीता है? तो किस देश को हराकर जीता है ये कप, बताइए। तो आंसर हो जाएगा इसका सी, यूएई को हराकर जीता है। अंडर 19 एशिया कप 2023 का आयोजन यूएई में किया गया था 8 से 17 दिसंबर को इसका आयोजन किया गया था, जिसमें बांग्लादेश ने यूएई को हराकर पहली बार अंडर 19 एशिया कप 2023 जीता है। और ये मैच का यूएई में आयोजन हुआ था अंडर 19 एशिया कप, कब से कब तक? 8 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर तक, जिसमें बांग्लादेश ने यूएई को हराकर ये कप जीता है। आगे इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। आईएसएसएफ विश्व कप फाइनल में 25 मीटर रैपिड फायर पदक जीतने वाली पहली भारतीय निशानेबाज कौन बनी? तो बनी अनीस भनवाला। राष्ट्रीय स्क्वॉश चैंपियनशिप खिताब जीतने वाली दूसरी सबसे कम उम्र की खिलाड़ी कौन बनी? अनाहत सिंह बनी। किस शहर में अल्टीमेट खो खो लीग का दूसरा सीजन आयोजित किया गया है? तो क्या गया भुवनेश्वर शहर में। किस शहर में नम्मा कंबाला प्रतियोगिता लोकप्रिय भैंस रैंकिंग का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया था बेंगलुरु शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, साथ ही कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी आपको। क्वेश्चन है कि किस राज्य ने राजस्थान को हराकर विजय हजारे ट्रॉफी 2023 और 24 जीती है? तो किस राज्य ने हराई है राजस्थान को? तो आंसर हो जाएगा इसका डी, हरियाणा राज्य ने। हरियाणा राज्य ने राजस्थान को हराकर विजय हजारे ट्रॉफी 23 और 24 जीती है। और ये कहाँ पर हुआ था ये मैच? ये टूर्नामेंट हुआ था राजकोट के, गुजरात के जो राजकोट है वहाँ पर सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में ये मैच खेला गया था, फाइनल मैच। जिस इस फाइनल मैच में हरियाणा ने राजस्थान को 30 रन से हराकर विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब अपने नाम किया था। और ये टूर्नामेंट का आयोजन कब हुआ था? इसका आयोजन हुआ था पंद्रह बारह नवंबर से पंद्रह दिसंबर 2023 के बीच। और ये छः अलग अलग शहरों में किया गया था, ये भी आपको बता दें। अलग अलग शहरों में किया गया था छः इस टूर्नामेंट का आयोजन, जिसमें राज हरियाणा की टीम ने राजस्थान को हराकर विजय हजारे ट्रॉफी जीती है। और इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। आईसीसी पुरुष 19 क्रिकेट विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा दक्षिण अफ्रीका में। भारत को हराकर किस देश ने क्रिकेट विश्व कप 2023 जीता है? तो भारत को हराकर जीता है ऑस्ट्रेलिया देश ने। वनडे में एक मैच में सात विकेट चटकाने वाले पहले भारतीय गेंदबाज कौन बने? तो वो बने थे मोहम्मद शमी। क्रिकेट विश्व कप में सबसे अधिक छक्के लगाने वाले खिलाड़ी कौन है? रोहित शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के द्वारा प्रदत्त सेवा मुक्त किए गए जहाज़ को भारतीय सेना पुनः सेवा में शामिल करेगी? तो किस देश के द्वारा किया जाएगा ये? तो इसका राइट आंसर है सी, मालदीव के द्वारा। मालदीव देश के द्वारा जो सेवा में मुक्त किए गए जहाज़ को, कौन सा मुक्त किया किया गया था जहाज़? उसका नाम था I N S Tarmugli. I N S Tarmugli Visakhapatnam. इसको, इस जहाज़ को भारतीय सेना ने पूर्ण सेवा में शामिल कर लिया है और ये सत्रह साल से भी अधिक समय तक सक्रिय सेवा में लौटा है। इस जहाज़ को मालदीव देश ने फिर से अपनी सेवा में ले लिया है। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। बीस देशों के नए सैन्य दलों में बहुराष्ट्रीय शांति स्थापना संयुक्त अभ्यास एक्स खान क्वेस्ट 2023 किस देश में आयोजित किया गया है? तो ये किया गया मंगोलिया देश में। भारतीय सेना ने कहाँ पर विशाल सैन्य अभ्यास अग्नि फर्स्ट फर्स्ट का आयोजन किया है? तो ये क्या है लद्दाख में। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस शहर में एकीकृत सिमुलेटर कॉम्प्लेक्स ध्रुव का उद्घाटन किया है? तो यह किया है कोच्चि में, कोच्चि शहर में क्या है। I N S Sunayana ने द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने के लिए किस देश के साथ दौरा किया है? तो क्या है केन्या देश के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दैविक हंसा रिसर्च 2023 के द्वारा best multi specialist hospital emerging श्रेणी में किस हॉस्पिटल को शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो किस हॉस्पिटल ने शीर्ष स्थान हासिल किया है इसमें? आंसर इसका ए, एस्टर मेड सिटी ने। एस्टर मेड सिटी में केरल के कोच्चि में स्थित एडर मेस्टिडी और एस्टर डीएम हेल्थ केयर की एक इकाई जो स्वास्थ्य उद्योग में अग्रणी बनकर उभरी है, जिसमें एस्टर मेड सिटी को दे विंग हंसा रिसर्च 2023 के द्वारा बेस्ट मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल की श्रेणी में शीर्ष स्थान मिला है। और ये कहाँ पर है ये हॉस्पिटल? तो ये केरल के कोच्चि में स्थित है ये। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। वायु गुणवत्ता पूर्व चेतावनी प्रणाली को अपनाने वाला तीसरा भारतीय शहर कौन सा बन गया? कोलकाता शहर बना है। बैंकों और वित्तीय संस्थानों से निवेश निधि आकर्षित करने में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो वह है उत्तर प्रदेश राज्य। नवीनतम गणना के अनुसार सबसे ज़्यादा हाथी किस राज्य में है? तो वह है कर्नाटक राज्य में। पांचवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण आकलन के अनुसार अधिकतम ई सेवाएँ प्रदान करने वाला राज्य कौन सा है? तो वो है मध्य प्रदेश राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर का उद्घाटन किस शहर में किया है? तो किस शहर में किया गया है इस मेडिटेशन सेंटर का उद्घाटन? आंसर है इसका बी, वाराणसी में। नरेंद्र मोदी ने वाराणसी शहर में दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर सर्ववेद महामंदिर का उद्घाटन किया है। कहाँ पर किया है? वाराणसी में किया है। और आपको बता दें ये एक सात मंजिला मेडिटेशन सेंटर है। कितना मंजिल है ये? सात वो मंजिल है, जो दुनिया का सबसे बड़ा महामंदिर है। और ये तीन लाख वर्ग फीट एरिया में फैला हुआ है। कितने एरिया में फैला हुआ है ये मंदिर? तीन लाख वर्ग फीट एरिया में। और ये सात मंजिला है और जो दुनिया का सबसे बड़ा महामंदिर है, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी शहर में किया है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस शहर की यात्रा करने के बाद पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने? तो वो है पापुआ न्यू गिनी के। प्रधानमंत्री मोदी ने संसद भवन के उद्घाटन के अवसर पर कितने रुपए का सिक्का जारी किया? तो वह है पिचहत्तर रुपये का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के हुबली में दुनिया के सबसे बड़े रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है? तो वो क्या है? कर्नाटक राज्य के। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में राष्ट्रीय रक्त अल्पता उन्मूलन मिशन प्रारंभ किया है? तो वो क्या है? मध्य प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब, अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है ये बताइए? तो इसका आंसर है डी, 18 दिसंबर को मनाया जाता है। अल्पसंख्यकों के सम्मान और सम्मान के बारे में जागरूकता पैदा करने वाले करने के लिए हर साल 18 दिसंबर को ये अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाया जाता है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है इसकी, तेईस अप्रैल को अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया जाता है, इंग्लिश डे मनाया जाता है तेईस अप्रैल को। और चौबीस को मनाया जाता है राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। पच्चीस अप्रैल को मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस और छब्बीस अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस। सत्ताईस अप्रैल को विश्व डिजाइनर दिवस और उनतीस अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस।
और अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस भी उनतीस अप्रैल को ही मनाया जाता है। तीस अप्रैल को मनाया जाता है विश्व पशु चिकित्सा दिवस मनाया जाता है तीस अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टेस्ट क्रिकेट में 500 या उससे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज कौन बने? तो कौन बने ये बताइए। आंसर इसका ए, नाथन लियोन, ऑस्ट्रेलिया के अनुभवी स्पिनर। ऑस्ट्रेलिया के है ये अनुभवी स्पिनर नाथन लियोन, जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में 500 या उससे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज बन गए। अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं इसकी। गोवा में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में महिलाओं की 20 किलोमीटर रेस वॉक में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने बनाया? तो बनाया था प्रियंका गोस्वामी ने। किस देश में सुल्तान जोहर कप 2023 का ग्यारह संस्करण आयोजित होने वाला है? तो वह मलेशिया देश में। एशियन गेम्स के इतिहास में जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी? तो वो थी अन्नू रानी। किसने सौराष्ट्र को एक सौ पिचहत्तर रन से हराकर 2023 का ईरानी कप जीता है? तो ये किसने जीता है? शेष भारत ने। आज का क्वेश्चन देखते हैं, जिसका आंसर सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। किस भारतीय पहलवान को यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग का rising star of the year चुना गया है? तो किसको चुना गया है ये? तो इसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। सामान्य ज्ञान डोज देखते हैं हमारा। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान के मूल कर्तव्य को सम्मिलित किया गया है? तो किया गया बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए भाग फोर ए में क्या शामिल है? तो उसमें है मूल कर्तव्य। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे कौन थे? तो थे सुकुमार सेन। भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं? तो भारत की ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय हैं। भारत में दलविहीन प्रजातंत्र किसने प्रस्तावित किया? तो ये प्रस्तावित किया था जयप्रकाश नारायण ने। भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? तो भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी 1906 ईस्वी में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो सभी को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारे वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri Aspirant dot com. Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe, take care.